Hello YouTube buddies, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों basic computer course के इस चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां आज हम सीखेंगे recycle bin के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल, recycle bin kya hota hai? दोस्तों recycle bin एक dustbin होता है Computer का, जिसमें जितना भी Computer का गार्बेज है, गार्बेज यानी क्या, वो files या वो फोल्डर्स जो जरूरी नहीं है, यानी कि जिन files या फोल्डर्स को आप डिलीट कर देते हैं, ठीक है, वो सारी की सारी files जाके recycle bin में सेव हो जाती है, जहां से अगर आप चाहें recycle bin वाले dustbin में से अगर उसे वापस निकालना तो आप वापस भी उसे ले सकते हैं। यानी recycle bin क्या है, Computer का एक dustbin है जिसमें आपके सारे डिलीटेड files जाके सेव हो जाती है, जहां से आप उसे परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं या फिर उसे रिस्टोर कर सकते हैं, यानी वापस ला सकते हैं। तो चलिए समझते हैं कैसे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे एक फोल्डर है, मैं इसका जो नाम है वो चेंज कर देता हूँ, रीनेम करते हैं इसे, और मैंने यहाँ पे इसका नाम रख दिया अमिताभ बच्चन। ओके, सो अमिताभ बच्चन हमने किया इसका नाम। अब यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ और इसे डिलीट करता हूँ, तो यहाँ से डिलीट हो चुका है। तो recycle bin को ओपन करते हैं और देखते हैं क्या जो file मैंने डिलीट करी वो यहाँ पे है। जवाब होगा हाँ, वो यहाँ पे है। अब इसको चेक करते हैं, तो हमने जब डबल क्लिक किया इस पे तो ये कह रहा है कि अमिताभ बच्चन जो कि एक फोल्डर है वो अभी आपने 15 मिनट पहले बनाई थी और अभी जस्ट अभी आपने इसको डिलीट किया। देखिए डिलीटेड के आगे पूरा इसकी जो डिटेल्स है वो दी हुई है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको रीस्टोर पे क्लिक करता हूँ तो ये जो file है ये दोबारा से उस dustbin से निकल के जहां से मैंने डिलीट करी थी ये वहीं पे पहुंच जाएगा। तो इसको क्या कर देते हैं हम, रिस्टोर करते हैं। तो आप देखेंगे ये जो file है वो यहाँ से रिमूव हो गई है, यहाँ पे नहीं है, और मैंने डेस्कटॉप से इसको डिलीट किया था तो डेस्कटॉप पे वापस आ गई है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको और भी कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं कि यहाँ पे आप देखेंगे ये वो files हैं जो मैं ऑलरेडी डिलीट कर चुका हूं पहले, ठीक है। तो अगर मैं इन files को परमानेंटली डिलीट करना चाहता हूं तो मैं क्या करूंगा, तो आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलता है मैनेज का, ठीक है। तो मैनेज पे जाके अगर आप कर देते हो एम्प्टी द recycle bin, ठीक है, तो ये जो सारी file है क्या पूछ रहा है, are you sure you want to permanently delete this 31 items, यानी जो 31 आइटम्स है क्या आप इसे हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हो? मैं बोलूंगा यस। तो आप देखेंगे ये सारी के सारी files हमेशा के लिए डिलीट हो जाएंगे। इसी तरह से गाइज अगर यहाँ पे आप सपोज that कि आपने दो तीन file बना रखे हैं यहाँ पे, लाइक एक फोल्डर ये हो गया और भी मैं कुछ फोल्डर्स बना देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो इन चारों फोल्डर्स को मैं एक ही साथ डिलीट करता हूँ। राइट क्लिक करके हम क्या कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। अब recycle bin में हम गए तो चारों को एक एक करके वापस लाने की जगह आप चारों को एक ही बार में वापस ला सकते हैं। आपको बस उसके लिए क्या करना है, restore all items करना है, और आप देखोगे कि चारों के चारों एक ही बार में जहां से आपने डिलीट किए थे वहीं वापस आ गए।
इसके बाद दोस्तों वहां पे एक और ऑप्शन था, वो भी हम समझ लेते हैं। इसको जरा हम यहाँ से रिमूव करें, ठीक है, ओके। तो उसके बाद हम ये वाले ऑप्शन भी समझते हैं। अब यहाँ पे अगर मैंने सिर्फ अमिताभ बच्चन और न्यू फोल्डर थ्री को सेलेक्ट किया है, कंट्रोल होल्ड करके मैंने इसे सेलेक्ट किया, अगर आप इसे सेलेक्ट करें और इसे करेंगे तो हट जाएगा। तो अमिताभ बच्चन सेलेक्ट करने के बाद अगर आप कंट्रोल दबा के रखते हैं और किसी भी दूसरे फोल्डर पे क्लिक करते हैं तो वो भी सेलेक्ट हो जाएगा। तो ये कह रहा है रिस्टोर द सिलेक्टेड आइटम्स, तो सिर्फ यही दो फोल्डर रिस्टोर होंगे इस तरह से, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि आप लोग के दिमाग में चल रहा होगा कि क्या सर हम इसे परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं, यानी अमिताभ बच्चन को मैं अगर यहां से डिलीट कर दूं तो वो recycle bin में भी ना जाए, वो हमेशा के लिए डिलीट हो जाए। तो वो भी हम कर सकते हैं। उसके लिए बस आपको एक छोटी सी ट्रिक करनी है, वो क्या है, आपको इसको सेलेक्ट करना है, शिफ्ट को होल्ड करना है, शिफ्ट बटन आपके कीबोर्ड में उसको दबाए रखना है और होम सेक्शन में आपको डिलीट का बटन दिखेगा, उसको दबा देना है। और जैसे आप उसे दबाएंगे ये आपसे पूछेगा are you sure you want to permanently delete this folder, so हम कहेंगे यस। और जब हम इसे यहां से डिलीट कर देंगे तो आप देखेंगे आपको recycle bin में अमिताभ बच्चन वाला फोल्डर नहीं मिलेगा, ठीक है। सो, ये था दोस्तों recycle bin. आई होप कि जो कॉन्सेप्ट है, जो टॉपिक है वो आपको क्लियर हो गया हो। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज इसे लाइक करें और शेयर करें। और दोस्तों अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि आगे की भी जो वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.